दोस्तों, मौका मिल रहा है एक महीने की ऑनलाइन लाइव internship करने का और ये घर पे बैठ के आप कर सकते हो। एक बार सिलेबस देख लेना क्या आपको पढ़ाने वाला है, कौन मेंटर रहेगा, कितनी फीस रहेगी और भी काफ़ी चीज़ें। कंप्लीट वीडियो देख लो, फिर आप खुद डिसाइड कर लो आपको Training करनी है नहीं करनी है। Internship है और सर्टिफिकेट भी आपको मिलने वाला है। सबसे पहले मैं बात करूं, ये आपको internship करवाने वाला है know how school. Know how school ये internship आपको करवाएगा, जिसमें आपको सिखाया जाने वाला है execution skills with IS code. मतलब IS code बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो भी काम होता है साइट पे उसकी हेल्प से होता है। आरसीसी वर्क जो भी रहता है Building Construction का, वो इसमें सिखाया जाएगा। क्वांटिटी एस्टिमेशन एक्सेल में कैसे आ, करते हैं वो आपको सिखाई जाएगी। कैड रीडर ऐप जो रहती है वो आपको सिखाया जाएगा। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एक्सपर्ट मतलब आपको प्रोजेक्ट मैनेजिंग के स्किल्स आपको सिखाए जाएंगे। और जो भी प्रैक्टिकल है, मतलब एकेडमिक से जो आपने पढ़ा है उसको रिलेट किया जाएगा। ग्रीन प्रैक्टिस job के बारे में और एंटरप्रेन्योर स्किल आपको गाइडेंस दी जाएगी। 4.7 की रेटिंग इस internship को मिली है, काफ़ी अच्छे reviews हैं। और 14 अक्टूबर को ये स्टार्ट होगी और 26 नवंबर तक ये रहने वाली है। और बीच में जो दिवाली हॉलीडेज रहेंगे वहाँ पे ऑफ रहेगा आपका, और ये आपको मौका मिल रहा है। फिर मैं बात करूं, जैसे एक मंथ का सिविल एक्सपोजर Training रहेगा ऑनलाइन आपके लिए, एग्जीक्यूशन आप सीखोगे, engineering drawings, quantity, project management, IS code और ग्रीन प्रैक्टिस का नॉलेज इसमें मिलने वाला है। फिर हम बात करते हैं आ, इसमें देखो होता क्या है, वो है क्या, मतलब सोल्यूशन क्या है जॉब्स के लिए, उसका सिर्फ एक ही सोल्यूशन है, एक्सपोजर मिलना चाहिए आपको प्रैक्टिकल Training का। आपको पता होना चाहिए साइट पे जाके करने क्या वाले हो। और नो how school आपको ये पढ़ा रहा है, जिनको सर्टिफिकेट ऑफ रिकॉग्निशन मिला है स्टार्टअप इंडिया से, तो ये बहुत बड़ी बात होती है। फिर आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा जैसे ही आपका कोर्स कंप्लीट होता है, Training कंप्लीट होती है, जो आपको कॉलेज में काम आएगा, आपको job पे काम आएगा, आपका खुद का काम खोलना है वहाँ काम आएगा। अगर ऑनलाइन डेमो देखना चाहते हो, ऑनलाइन कैसे पढ़ाया जाएगा, वो भी डिस्क्रिप्शन लिंक रहेगा, पीडीएफ पूरी आपको मिलने वाली है। अगर ऑन साइट आप जाके वहां सीखने वाले, वो भी आपको डेमो यहाँ मिलने वाला है। तो इसका कोर्स का कंटेंट क्या रहेगा, पहले दिन डेमो सेटअप होगा जिसमें ओरिएंटेशन होगी, इंट्रोडक्शन दिया जाएगा, क्यों गैप है, क्या गैप है, IS code और उसके प्रैक्टिस एलिमेंट्स के बारे में नॉलेज होगा। नेक्स्ट डे आपको क्या होगा, ऑफिस और एग्जीक्यूशन स्किल्स आपको सिखाई जाएंगी। जो भी स्टॉक मैनेजमेंट का रहता है, I S four zero eight two दिखाएगा, इक्विपमेंट मैनेजमेंट, डिसीजन मेकिंग कैसे बढ़ना है आपको, कैसे लेने हैं। ऑफिस स्किल में आपको वेरियस स्टेक होल्डर जो होते हैं, फ्लो ऑफ प्रोजेक्ट, WBSC और स्केड्यूलिंग के बारे में बताया जाएगा। फिर सॉफ्टवेयर स्किल्स में एक्सेल, गूगल शीट और civil engineering के पर्सपेक्टिव से क्या काम आएंगे वो आपको बताया जाएगा। ऑफिस स्किल में जो लेआउट किया जाता है, contour, setting out, centre line, working drawing, वो कैसे किया जाता है। फिर एग्जीक्यूशन स्किल में फाउंडेशन की ड्राइंग रीडिंग कैसे की जाती है, पूरी डिटेल सेक्शन बताई जाएगी। रेफरेंस लिया जाएगा साइट की इमेजेस से, एग्जीक्यूशन की स्ट्रेटेजी, ये सब चीज़ें। और फिर आपका एक्सपर्ट सेशन रहेगा, सरप्राइज सेशन रहेगा। वो जो सरप्राइज सेशन रहता है वो एक एक्सपीरियंस इंजीनियर आते हैं, चीफ इंजीनियर रहते हैं, मेंटर जो 20-25 साल का एक्सपीरियंस जिनका होता है। तो ये पूरा स्केड्यूल आप देख रहे हो, पूरा यहाँ मेंशन है, ये आप डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा वो बता देंगे। और नो हाउस स्कूल की अगर हम बात करें, इनके जो फाउंडर हैं वो दीपेश बफाना जी हैं। बी Civil Engineering उन्होंने पुणे यूनिवर्सिटी की से की है, एम टेक कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट। क्योंकि देखो जो आपकी टीम रहेगी, जो आपके टीचर्स रहेंगे, मेंटर रहेंगे, उनका आपको पता होना चाहिए कि क्या बैकग्राउंड है, वो आप सामने आप देख रहे हो। आठ आठ साल का उनको इंडस्ट्री एक्सपीरियंस है और दस प्रोजेक्ट में वो काम कर चुके हैं, project management advisory to developer, ठीक है। और अगर हम बात करें दो हज़ार अठारह में नो हाउस स्कूल की फाउंडेड हुआ था और अभी तक पंद्रह सौ बच्चों को ये ट्रेन कर चुके हैं। और काफ़ी अच्छा मतलब बच्चों का रिव्यू रहा है जब उन्होंने ये सीखा, ये सब हुआ। जो आपका मेंटर सेशन रहेगा, जो सरप्राइज सेशन रहेगा, विवेक बोराता जी आपको करवाएंगे, चीफ मेंटर रहेंगे वो। जो भी सिलेबस बना है इनकी आ, मतलब इनके अकॉर्डिंग बने, इनको नॉलेज है फील्ड का कि क्या डिमांड रहती है। ट्वेंटी प्लस का प्लस का एक्सपीरियंस है इनका और अभी रहेजा मुंबई में काम कर रहे हैं और ग्रीन बिल्डिंग प्रोजेक्ट में काफ़ी एक्सपर्ट हैं, तो ये आपको मौका मिलने वाला है। और जो आपकी टीम मेंटर्स रहेंगे जो आपको पढ़ाएंगे, संजय टैंक जी पढ़ाएंगे, Aniket Agrawal जी और किशोर यादव जी। तो इनको आ, दो से आठ साल का एक्सपीरियंस है सबको, तो आपके पास मौका है सीखने का। फिर हम बात करते हैं आ, जो रिसेंट प्लेसमेंट्स हुई हैं बच्चों की, वो सामने आप देख रहे हो, अभी काफ़ी बच्चे प्लेस्ड हो रहे हैं, मतलब सीख रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। फिर की आउटकम क्या रहेगी इस Training का, आपको ड्राइंग रीडिंग इसमें आएगा सीखना, एग्जीक्यूशन में क्या काम रहता है वो आपको पता चलेगा। I S four five six जो मोस्टली यूज़ होता है आरसीसी में, वो क्या काम है उसका वो पता चलेगा। मैनेजमेंट स्किल आएंगी, प्रेजेंटेशन स्किल आएंगी। और देखो आ, आपको पूरा क्या होता है, कॉन्फिडेंस मिलता है एक internship के बाद। देखो जो पहले पच्चीस बच्चे अप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी टू हंड्रेड उनको पे करना है। फिर जो अगर आप पाँच का ग्रुप जाते हो, दोस्तों के साथ जाते हो, तो आपको नाइनटीन हंड्रेड पर हेड देना है। फिर जो रेगुलर बच्चे जाएंगे, मतलब जैसे पच्चीस बच्चे पूरे हो जाते हैं, तो आपको ग्रुप के साथ बाईस सौ देना है और अकेले जाओगे तो चौबीस सौ। तो इसको रजिस्टर करने के लिए आपको करना कुछ नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा ऐप का, ऐप को डाउनलोड करना है और रजिस्टर कर लेना है जाके वहाँ पे। फिर हम बात करते हैं बच्चों ने जो क्विज़ रहते हैं, इनके क्विज़ रहते हैं, असाइनमेंट्स होती हैं जो प्रीवियस बैच की क्विज़ होते हैं, बच्चे कैश बैक जीतते हैं और जो आपने फ़ी दी होती है वो मौका मिलता है आपको कैश बैक पाने का। फिर हम बात करते हैं नो हाउस स्कूल की, जो एम ओ यूज़ हैं, इनके टाई अप्स हैं एसोसिएशन के साथ, सामने आप देख रहे हो सी ई फिनलैंड के साथ इंटरनेशनल एम ओ यू है, बहुत बड़ी बात होती है किसी इंस्टीट्यूट का होना ये। फिर टाई अप्स हैं और काफ़ी मतलब नो हाउस स्कूल इंडस्ट्री में नेटवर्क इनका अच्छा है, काफ़ी कंपनीज के साथ आप Training के लिए जाते हो अगर, मतलब इनकी जो ऑफलाइन Training रहती है, वहाँ पे आपको जो मौका मिलता है कि काफ़ी Construction इंडस्ट्रीज़ में सीखने का। फिर हम बात करते हैं 1600 प्लस जो स्टूडेंट ट्रेन हुए उनमें जो उनके reviews हैं वो सामने आप देख रहे हो। बच्चों ने लिखा है नोवा स्कूल आपको Construction साइट के बारे में बता रहा है, सिखा रहा है। और फीडबैक वीडियोस भी देख सकते हो, ये भी डिस्क्रिप्शन में रहेंगे इन कल के, पूरा पीडीएफ आप वहाँ देख सकते हो। बच्चों ने लिखा हुआ है उसको पढ़ो तो आपको आइडिया लगेगा। बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी जाके अप्लाई कर लो।